Assalamu alaikum ladies and gentlemen, welcome back. So our today's topic is 7 Habits of Highly Effective People by Stephen R. Covey. यानी Stephen R. Covey की हम एक बुक की आज समरी देखेंगे, उसकी जो सेवन habits हैं बेसिकली हम उन habits को ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वो सेवन habits कौन सी हैं और बिलीव मी ये सेवन habits को अडॉप्ट करके आप जो है खुद में बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस ला सकते हो, अपनी लाइफ को पहले से बहुत बेहतर बना सकते हो। सो वो सेवन habits कौन सी हैं ये जानने के लिए लेक्चर को लास्ट तक लाजमी देखिएगा। So without wasting any time let's dive into it. Okay, the seven habits are: be proactive, begin with the end in mind, put first things first, think win-win, seek first to understand then to be understood, synergize and sharpen the saw. अब इनका क्या मतलब है, इनको वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं। So the very first one was be proactive. Proactive people take the initiative. जो प्रोएक्टिव लोग होते हैं वो initiative खुद लेते हैं, यानी वो खुद आगाज़ करते हैं। They act instead of being acted upon, वो खुद एक्शन लेते हैं। फाइन। बीइंग प्रोएक्टिव मीन्स, अब प्रोएक्टिव का मतलब क्या है? Being proactive means taking radical responsibility for your problems instead of giving energy to circumstances and things beyond your control. मतलब आपकी इसमें मीनिंग जो है इसको हम इस तरह से समराइज़ करेंगे कि आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं आप उनकी पूरी पूरी responsibility लो, ठीक है। आप अपनी प्रॉब्लम्स को खुद सॉल्व करो। अगर कोई मसला आया है तो उस पर घबराने की बजाय उस पर एक्शन लो, बजाय इसके कि आप अपनी सारी एनर्जी वेस्ट कर दो कि ये सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं, ये इस वजह से हुआ, ये उस वजह से हुआ। अब जो हो गया वो तो हो गया ना, ठीक है। अब आपको किस चीज़ पे फोकस करना है कि आपने उस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व करना है, फाइन। और आप वो चीज़ें भी जो आपके कंट्रोल में ही नहीं हैं उन पे अपनी एनर्जी वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। जो चीज़ें आपके कंट्रोल में हैं आप सिर्फ उनको उन पे फोकस करो और उनको देखो कि आप किस तरह से उन्हें बेटर कर सकते हो। So take responsibility for your life and decisions and focus on what you can control. आपने responsibility इसकी लेनी है अपनी लाइफ की और अपने डिसीजंस की। आप अपनी लाइफ की और, और अपने फ़ैसलों के ज़िम्मेदार खुद हैं, कोई दूसरा तीसरा नहीं है, ठीक है। तो आपने इसकी responsibility लेनी है, ये ज़िम्मेदारी आपने खुद पे लेनी है और आपने ये भी डिसाइड करना है, ये भी फोकस करना है कि आप किन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हो। जो आपके कंट्रोल में ही नहीं है उन पे तो आपने बिल्कुल ही अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करनी। जो आप कंट्रोल कर सकते हो आपने उन पे फोकस करना है। Proactive people choose how to respond to a given situation.
वो ये सोचने की बजाय कि ये जो मसला हो गया है, ओ हो हो ये मसला हो गया, अब क्या बनेगा, अब मैं बर्बाद हो गई, मैं तबाह हो गई, ऐसे कुछ नहीं सोचते। उनका ये होता है कि अब ये मसला हो गया, अब हमने किस तरह से इस सिचुएशन में इसको रिस्पॉन्स किस तरह से करना है, हमने किस तरह से इसका हल निकालना है, इस चीज़ पे फोकस होता है प्रोएक्टिव पर्सनस का। Fine. Reactive people focus on things they can not control and cultivate a narrative of victimhood. अच्छा, प्रोएक्टिव का मतलब तो ये हो गया ना कि आप किस तरह से उस पर चीज़ों को सॉल्व कर सकते हो। और जो रिएक्टिव पीपल होते हैं ना, उनका फोकस ये होता है, उन चीज़ों पे फोकस होता है जो वो कंट्रोल ही नहीं कर सकते, ठीक है। तो जो कंट्रोल ही नहीं करनी उन पे उनका ज़्यादा फोकस होगा कि ये मेरे साथ अब ये हो गया, वो हो गया, ठीक है। और ये विक्टमहुड की तरफ बहुत जाते हैं, बहुत खुद को ना वो विक्टम, वो जो मस्कीन टाइप खुद को शो करना ना, इन्हें ऐसा बहुत पसंद होता है। तो हमने रिएक्टिव की बजाय प्रोएक्टिव बनना है। Fine. Practice proactivity by making commitments to yourself and sticking to them. आपने किस तरह से प्रोएक्टिविटी को प्रैक्टिस करना है कि आप खुद के साथ कोई भी कमिटमेंट करो और उसके साथ जुड़े रहो। ऐसा नहीं है कि आप कमिटमेंट करके खुद के साथ ही भूल जाओ, ठीक है। जैसे आप खुद के साथ कमिटमेंट करो कि मैं अब फलां जो चीज़ है वो नहीं करूँगी, ठीक है, तो आपने इस कमिटमेंट के साथ जुड़े रहना है, आपने इस कमिटमेंट को छोड़ना नहीं है, ठीक है। चैलेंज योरसेल्फ। अब किस तरह से हम ये be, how can we be proactive? तो challenge yourself to test the principle of proactivity by doing the following. अब आपने करना क्या क्या है? Replace reactive language with with proactive language. मैंने आपको पीछे बताया ना कि रिएक्टिव पीपल कैसे करते हैं और प्रोएक्टिव कैसे करते हैं, तो आपने रिएक्टिव को प्रोएक्टिव से चेंज कर देना है, ठीक है, रिप्लेस कर देना है। जैसे रिएक्टिव लोग कहते हैं ना, he makes me so mad, मतलब वो मुझे बहुत गुस्सा दिलाता है, समथिंग लाइक दैट। लेकिन आपने प्रोएक्टिव बनना है by saying I control my own feelings, ठीक है। मतलब मुझे अपनी जो फीलिंग्स हैं मेरा उन पे कंट्रोल है, मुझे ना कोई गुस्सा दिला सकता है, ना ही मुझे कोई बहुत ज़्यादा खुश कर सकता है, मेरा अपनी फीलिंग्स पे खुद कंट्रोल है, ठीक है। तो आपको ऐसा बनना है ना कि रिएक्टिव बनना है। Convert reactive task into proactive one, ठीक है। मतलब इस पूरी हैबिट का एक ही काम है कि आपने रिएक्टिव से प्रोएक्टिव की तरफ जाना है। अगर आप पहले ही हो then it's a good thing, fine. Next, second one is begin with the end in mind. अपने माइंड में एंड को रख के आपने शुरू करना है। कैसे? Covey invites us to imagine our funeral. वो मतलब हमें जो राइटर है कॉनवे, ठीक है, स्टीफन आर कॉनवे की बात हो रही है यहाँ पे, कि वो क्या करते हैं, वो हमें कहते हैं कि आप इमेजिन करो कि आपकी मौत हो गई है, ठीक है। How do you want to be remembered? आप खुद को किस तरह से चाहोगे कि आपको याद रखा जाए, ठीक है। What would you like your friends and family to say about you? आप क्या क्या चाहोगे कि आपके दोस्त और आपका जो ख़ानदान है, आपकी जो फैमिली है, वो आपके बारे में किस तरह से बात करे या आपके बारे में क्या कहे, ठीक है। Beginning with the end in mind means clarifying your goals and values to guide our actions. मतलब एंड माइंड में रख के ये जो अभी एक वो इमेजिन करवाया है कि आप अपनी मौत को इमेजिन करो और देखो कि आप किस तरह से चाहते हो खुद को याद रखे जाना, तो इसका मतलब ये इसलिए करवाया गया था कि आप जो है हर चीज़, कोई भी आप चीज़ शुरू कर रहे हो ना, आपने कोई भी एक स्टेप लिया है तो आपके माइंड में उसका जो एंड है वो होना चाहिए कि आपका ये जो आप स्टेप ले रहे हो, जो जिस रास्ते की तरफ जा रहे हो, तो ये रास्ता कहाँ पे ख़त्म होगा, ठीक है। आपका जो है ये गोल है क्या, आप क्लैरिफाइड गोल होना चाहिए, ठीक है। इस चीज़ को कहते हैं begin with the end in mind. Develop a personal mission statement. आपकी एक अपनी मिशन स्टेटमेंट होनी चाहिए, आपका अपना एक मिशन होना चाहिए कि मैंने ये करना है, ठीक है। अब मिशन स्टेटमेंट में क्या होगा, a set of values and principles toward which you will direct your actions. मतलब वो वैल्यूज़ और वो प्रिंसिपल्स का सेट कि जिनकी तरफ आप अपने जो आपको आपके एक्शन की तरफ डायरेक्ट करेंगे, ठीक है। आपने अपने कौन सा कौन सा एक्शन लेना है और वो एक्शन आपको गोल की तरफ लेकर जाएंगे, ठीक है। Ensure that your actions don't contradict the guiding principles that you hold. मतलब आप जो एक्शन ले रहे हो वो आपके प्रिंसिपल्स से जो है वो मुखालिफ नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ आपने लाजमी माइंड में रखनी है। अब कैसे आप ये कर सकते हो, यहाँ पे कुछ एक्सरसाइज है। Challenge yourself to test the principle of beginning with the end in mind by doing the following. दो यहाँ पे चीज़ें हैं। पहली, break down different roles in your life. आपकी लाइफ में जो डिफरेंट रोल्स हैं आप उनको ब्रेक डाउन कर लो and list five goals for each. सबके लिए आप फाइव गोल्स लिख लो, ठीक है। इसमें आपके पर्सनल गोल्स आ सकते हैं, आपके प्रोफेशनल गोल्स आ सकते हैं, आपके कम्युनिटी गोल्स आ सकते हैं, ठीक है, आपके कम्युनिटी रोल्स आई मीन, ठीक है। तो इस तरह के आपके डिफरेंट रोल्स आ सकते हैं। तो आपने इस तरह से उन्हें जो है वो ब्रेक डाउन कर लेना है। आपने पूरी ज़िंदगी को उसके जो रोल्स हैं उनको ब्रेक डाउन कर लेना है। Define what scares you. अब ये डिफाइन करो कि आपको किस चीज़ से डर लगता है, पब्लिक स्पीकिंग से या critical feedback after writing a book. Write down the worst case scenario for your biggest fear. पहले आपने ये लिखा कि आपको कौन सी चीज़ डराती है, फिर आपने ये लिखा जो चीज़ आपको सबसे ज़्यादा, आपको जिस चीज़ से डर लगता है उसका वर्स्ट केस सिनेरियो क्या है, कि आप बहुत ज़्यादा डर जाओ तो क्या हो जाएगा, ठीक है, उसका वर्स्ट केस सिनेरियो आपने लिख लेना है। Then visualize how you will handle this situation. फिर आपने ये विजुअलाइज करना है कि अगर वो बुरी सिचुएशन हो जाती है तो मैं किस तरह से उसे हल करूँगी। Finally write down exactly how you will handle it. और आपने ये खुद के पास लिख भी लेना है। समझ आई इस चीज़ की? मैं इस स्टेप्स को जो है वो आपको अगेन रिपीट कर देती हूँ। सबसे पहले तो आपने अपने जो लाइफ के रोल्स हैं उनको आपने डिवाइड कर लेना है कुछ फाइव टू सिक्स गोल्स में, ठीक है। आपने लिख लेना है कि मेरा जो पर्सनल रोल है उसमें मेरे ये फाइव गोल्स हैं, आपका प्रोफेशनल में ये फाइव गोल्स हैं, कम्युनिटी में ये फाइव रोल्स हैं, गोल्स हैं सॉरी, ठीक है। तो उन गोल्स को आपने जब लिख लिया है उसके बाद उन गोल्स में देखो, हर गोल में हर गोल का जो वर्स्ट केस सिनेरियो होगा वो क्या होगा, मतलब आपको किस चीज़ से डर लगता है पहले ये लिखा, और उस डर को जब बहुत ज़्यादा डर लगेगा तब क्या होगा, ठीक है। ये आपने लिख लिया कि उसका वर्स्ट केस सिनेरियो ये है। अब अब आपने ये लिखना है कि अगर आपको वैसी सिचुएशन का सामना करना पड़ता है तो आप उसको कैसे सॉल्व करोगे, ये आपने इमेजिन करना है और उसके बाद अपने पास ये बाकायदा लिख भी लेना है कि आप इस तरह से उस सिचुएशन को हैंडल करोगे। समझ आए मेरी बात की? फाइन, हम थर्ड पॉइंट की तरफ चलते हैं। Put first things first. इसका मतलब है putting first things first is the practical execution of habits one and two. मतलब पहली और दूसरी जो हैबिट हमने देखी है ये उनकी प्रैक्टिकल एग्जीक्यूशन है। कैसे? You must be proactive, आपको प्रोएक्टिव होना चाहिए, and use your guiding principles. अपने गाइडिंग प्रिंसिपल्स जो हमने सेकंड पॉइंट देखा है वो आपने उनको यूज़ करना है to determine the most important activities in front of you and execute them accordingly. आपने अपने सामने जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं, फॉर एग्जांपल आपको इस टाइम सात काम करने हैं, आपने उन सात कामों में से देखना है कि आपके लिए कौन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन सी सबसे कम इंपॉर्टेंट है, आपने उन्हें उस वे में फिर हैंडल करना है, ठीक है। जो ज़्यादा प्रियोरिटी जिसको देनी है उसको सबसे पहले करना है और इस तरह से आपने उनको हैंडल करना है। Be disciplined and manage your time. आपने बहुत ही डिसिप्लिन रहना है, अपने टाइम को मैनेज करना है। You know time is the most important thing. Fine, determine important task and execute them and prioritize important task over urgent but less important ones. ठीक है, पहले आपने ज़्यादा इंपॉर्टेंट टास्क को रख लेना है, फिर इसी तरह से आपने वो प्रियोरिटी के हिसाब से आपने उनको सेट कर लेना है और फिर उन्हें हैंडल करना है। अब ये चीज़ यहाँ पे मैं आपको एक मैट्रिक्स दिखा रही हूँ। आपने अगर अपने पास ये एक मैट्रिक्स बना लो, इस चीज़ को माइंड में रखो तो बिलीव मी आप इजीली जो है वो कर पाओगे, ये फैसला कर पाओगे कि कौन से आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, कौन से कम हैं। अब यहाँ पे देखें, ये अर्जेंट जो जल्दी करने वाले हैं और नॉट अर्जेंट जो जल्दी करने वाले नहीं हैं, मतलब देर भी हो गई तो खैर है। ये इंपॉर्टेंट है, ये नॉन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये तो हमारे मेन इस पर हमने वो हेडिंग्स लिख ली। अब हमने वो चार उसके क्वाड्रेंट बना दिए, चार एक तरह से हिस्से कह ले बना दिए हैं, ठीक है। सबसे पहले जो क्वाड्रेंट वन है, जिसमें क्वाड्रेंट वन वो होगा जो अर्जेंट टास्क भी होंगे और इम्पोर्टेंट भी होंगे। ये वाले, ये अर्जेंट भी होंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी हो होंगे। इसमें हमारे पास क्राइसिस आ जाते हैं, pressing problems, deadline driven project, मतलब जिनकी डेडलाइन करीब हो, ऐसे प्रोजेक्ट ये इंपॉर्टेंट भी होंगे और अर्जेंट भी होंगे। दूसरी तरफ इंपॉर्टेंट तो होंगे लेकिन बहुत अर्जेंट नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि अभी किया जाए। तो इसमें हमारे पास रिलेशनशिप बिल्डिंग आ जाता है, रिकॉग्नाइजिंग न्यू अपॉर्चुनिटीज़ आ जाता है, प्लानिंग आ जाता है, ये सारी चीज़ें। उसके बाद हमारे पास आ जाते हैं जो इंपॉर्टेंट नहीं होते लेकिन अर्जेंट होते हैं।
ठीक है। उसमें हमारे पास कोई इंटरप्शन आ जाता है, कोई रुकावट होती है, कोई कॉल या मीटिंग आ जाती है, कोई पॉपुलर एक्टिविटीज़ आ जाती हैं, वो अर्जेंट तो होती हैं लेकिन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती टुवर्ड आवर गोल्स। फोर्थ हमारे पास आ जाता है जो ना ही इम्पॉर्टेंट होती हैं ना ही अर्जेंट होती हैं, तो इन एक्टिविटीज़ को आपने बहुत ही एंड पे रखना है, ठीक है। ये सबसे कम प्रियोरिटी प्रियोरिटी इन्हें देनी है। तो इसमें हमारे पास ट्रिवियल बिजी वर्क आ जाता है, टाइम वेस्टर्स आ जाते हैं, प्लेजेंट एक्टिविटीज़ आ जाती हैं, मतलब जिन्हें आपसे जिनको करने से आपको खुशी तो मिलती है लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो आप उन्हें कम प्रियोरिटी दो। समझ आई इस मैट्रिक्स की? आपने इस पूरे को समझना है और इस हिसाब से डिसाइड करना है कि आपने कौन सी एक्टिविटी को पहले करना है, कौन सी एक्टिविटी को बाद में करना है, ठीक है। उसके बाद वेज कुछ मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरह से आप फर्स्ट थिंग फर्स्ट आप पुट कर सकते हो। सबसे पहले identifying quadrant two activities you have been neglecting, write it down and commit to implementing it. हमारे पास क्वाड्रेंट टू ये वाला था, ठीक है, जो नॉट अर्जेंट लेकिन इंपॉर्टेंट हैं, तो आप इन एक्टिविटीज़ को भी अपने पास लिख लो जिनको आप काफ़ी टाइम से निगलेक्ट कर रहे हो, और खुद के साथ एक ना एक कमिटमेंट कर लो कि आप जो है इन एक्टिविटीज़ को करोगे, ठीक है। Create your time management matrix to start prioritizing. ये जो पिछला मैट्रिक्स था ऐसे एक मैट्रिक्स बना लो और उसमें ये अपने सारा जो चीज़ें हैं वो लिख लो। Estimate how much time you spend each in each quadrant. आपने एक एस्टिमेशन करनी है कि आप कितना टाइम एक क्वाड्रेंट में लगाओगे। मैंने चार क्वाड्रेंट बताए तो आपने देख लेना कि किस क्वाड्रेंट में आपको कितना टाइम लगेगा। Then log your time over three days. आप तीन दिन का अपना वो टाइम बनाओ। How accurate was your estimate. आपने फिर ये क्वेश्चन करना है खुद से, ये जज करना है कि आपका एस्टिमेट कितना एक्यूरेट था। How much time did you spend in quadrant two, the most important quadrant. मतलब क्वाड्रेंट टू में आप कितना टाइम लगाते हो, आपने फिर ये देखना है। इस तरह से ये ये सारी चीज़ें आपने हैंडल करनी है। हम फोर्थ पे चलते हैं, इट्स Think Win-Win. अब ये विन विन से क्या मुराद है? इसका मतलब ये हुआ you should seek mutually beneficial outcome in all your interactions. आपने ऐसे इंट्रैक्शन में जो है ना म्यूचुअली बेनिफिट आउटकम देखने हैं जिसमें दोनों पार्टीज़ को फ़ायदा हो, ठीक है। Covey explains that there are six paradigms of human interaction. Covey कहता है कि जी छः पैराडिम होते हैं ह्यूमन इंट्रैक्शन के। अब वो कौन कौन से हैं? एक है जी win win. Win win situation ऐसी होती है जहाँ पे दोनों को फ़ायदा हो, ठीक है, दोनों को अच्छा रिजल्ट मिले। विन लॉस सिचुएशन ऐसी होगी जिसमें एक को तो फ़ायदा हो, पहली जो पार्टी है उसको फ़ायदा हो, दूसरी जो पार्टी है उसे जो है वो नुकसान हो, ठीक है। लॉस विन भी होती है कि इसमें जो है एक जो पार्टी है उसे फ़ायदा होगा, दूसरी को नुकसान होगा, ठीक है। तो इसमें ये होगा कि आप क्या करोगे, this paradigm is based on the belief that putting the needs and desire of other before your own is the best way to achieve a satisfactory outcome. कि आप जो है अपनी नीड्स को अभी पीछे छोड़ दो और दूसरों की नीड को ज़्यादा प्रायोरिटी दो, तो इसमें आपकी लो सिचुएशन, दूसरे की विन सिचुएशन, ठीक है। नेक्स्ट पैराडाइम में आ जाता है लॉस लॉस या लूज लूज। तो इसमें क्या होगा कि इसमें दोनों पार्टीज़ का नुकसान होगा, ठीक है। विन सिचुएशन, इसमें क्या होगा कि ऑफ कोर्स success ही मिलेगी आपको, ठीक है। तो उसके बाद जो विन विन और नो डील है, ये वो सिचुएशन है जिसमें या तो दोनों को फ़ायदा होना चाहिए, ठीक है, और अगर ऐसा हो कि वो उन आपको फ़ायदा नहीं हो सकता दोनों को, तो आप वो काम ना ही करो, ठीक है, नो डील, ठीक है, आपने वो काम करना ही नहीं है जिसमें दोनों को फ़ायदा ही ना हो। ये पैराडाइम्स होते हैं। तो हमने कौन सी सिचुएशन को करना है, हमने विन विन सिचुएशंस को स्ट्राइव करना है। In win-lose and lose-win scenarios, one person gets what they want at the expense of another. This type of outcome result in poor relationship health. मतलब जो विन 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 लॉस या लॉस विन होती है, इसमें एक को तो फ़ायदा होता है, दूसरे को नहीं होता, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन जो होती है ये रिलेशनशिप्स को ख़राब करती है। लेकिन जो विन विन और no deal is a backup, having the option to walk away prevents us from manipulating others to achieve our goals. Win win या नो डील में ये होता है कि अगर तो दोनों को फ़ायदा नहीं हो रहा तो आप डील को ख़त्म कर दोगे ना, तो ऐसा नहीं होगा कि आप दूसरों की वजह से अपना जो है वो फ़ायदा करोगे या एक को नुकसान दूसरे को फ़ायदा। ऐसे जो सारी सिचुएशन होंगी ना उनसे हम बच जाएंगे। तो इसमें मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरह से आप ये कर सकती हैं। Get yourself to start thinking win win with these challenges. The very first one is consider an upcoming challenge where you will attempt to reach an agreement or solution. ठीक है, आपने अपकमिंग इंटरेक्शन को कंसिडर करना है जहाँ पे आप अटेम्प्ट करोगे किसी भी एग्रीमेंट को रीच करने की या सोल्यूशन ढूंढने की। Write down a list of what the other person is looking for and consider how you can meet those needs. जो अगला पर्सन है आपने उसकी सारी लिस्ट को आ, मतलब एक लिस्ट बना लेनी है, उसमें उसकी सारी चीज़ें लिख लेनी है जो उसे चाहिए, और फिर आपने उनके एक तरह से ना आंसर भी ढूंढ लेना है कि आप कौन सी जो उसकी नीड है उसको किस तरह से पूरा करोगे। Identify three important relationship in your life and consider their balance. Do you give more than you take? आपने पहला क्वेश्चन ये करना है कि क्या आप जितना हासिल करते हो उससे ज़्यादा देते हो। Write down ten ways to give more than you take in each relationship. आपने हर रिलेशनशिप में देखना है कि किस तरह से दस वेज आपने लिखने हैं कि किस तरह से आप ज़्यादा कम लेके ज़्यादा उन्हें दे सकते हो, ठीक है। Identify your interaction tendencies and how they affect others. आपकी जो इंटरेक्शन के जो रुझानात हैं आपने उनको आइडेंटिफाई करने हैं और वो दूसरों को इफ़ेक्ट कैसे करने हैं ये भी आइडेंटिफाई करना है। Are they win lose? क्या ये सिचुएशन विन लॉस है, आपने ये भी आइडेंटिफाई करना है। Can you identify the source of that approach? आपने उस सोर्स की, अ, उस अप्रोच की सोर्स को भी आइडेंटिफाई करना है। Determine whether or not your approach serves you well in your relationship, कि आपके जो रिलेशनशिप में वो आपकी जो अप्रोच है वो आपको फ़ायदा पहुंचा भी रही है या नहीं। The fifth point is seek first to understood then to understood, sorry, seek first to understand then to be understood. Habit 5 means that you must listen actively and empathetically before communi- communicating your own views. अपने व्यूज़ दूसरों तक पहुंचाने से पहले आप दूसरों को अच्छे से सुनो, ठीक है। Listen what, uh, with the intent to understand, not to respond. आपने इस इंटेंट के साथ सुनना है कि आप जो है अगले पर्सन को, uh, समझोगे, ना कि सिर्फ रिस्पॉन्स देने के लिए थोड़ा बहुत सुन लो, ठीक है। In doing so you can cultivate trust and respect with other. इस तरह से आप दूसरों का रिस्पेक्ट और ट्रस्ट जो है वो गेन कर सकते हो। Seeking to understand requires being open minded and non judgmental. आपको एक तो ओपन माइंडेड रहना है और जजमेंटल नहीं होना। आपने ये नहीं करना कि आप थोड़ा सा सुन के किसी को जज करने लग जाओ, ठीक है। नॉन जजमेंटल रहना है and avoiding imposing your biases and assumption on other. आपने जो अपने बायसनेस है या अपने जो आपके व्यूज़ हैं या अजम्पशंस जो हैं उनको किसी और पे मत थोपो, ठीक है। आप अपनी बात अपने तक ही रखो, fine. The result is improved communication, deeper relationships and more effective collaboration. Of course ये फ़ायदे तो फिर आपको होने ही होने हैं। अब ये आप किस तरह से कर सकते हैं, फ्यू वेज मैं आपको बता देती हूँ। Next time you watch two people communicate, cover your ears and watch. आपने अपने जो कान हैं उनको कवर करना है और उनको देखना है। What emotions are they sharing? वो किस तरह के इमोशन शेयर कर रहे हैं that might not come across through words alone, ठीक है। For example, was one person or the other more interested in the conversation? Write down what you noticed, ठीक है। मतलब आपको जब आपको लफ्ज़ नहीं सुन रहे होगे, कानों पे आपके हाथ होंगे, आप सिर्फ वॉच कर रहे होगे, उन्हें देख रहे होगे, तो आपको पता चलेगा कि कौन सा पर्सन ज़्यादा इंटरेस्ट शो कर रहा है अपनी एक बॉडी लैंग्वेज से, ठीक है, बजाय लफ्ज़ों के, तो कौन सा नहीं कर रहा। जो चीज़ आप नोटिस करते हो उसे अपने पास लिख लो। Root your presentations in empathy. Begin by understanding the audience point of view. What problem are they facing? How is what you are about to say offering a solution to their problems? आपने कोई भी बात करनी है तो उसमें आपने ऑडियंस का पॉइंट ऑफ व्यू जहन में रखना है कि ऑडियंस को क्या चाहिए, वो कौन सी प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं और आपकी जो बात है वो उनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन प्रोवाइड कर भी रही है या नहीं, और कर रही है तो किस तरह से कर रही है, ठीक है। Sixth point is synergize. Synergize का मतलब है मतलब दूसरों की मदद करना, इस वे में आता है सिनर्जाइज। तो the synergize habit emphasizes the power of collaboration and encourages to look for opportunities to work together to create outcomes greater than the sum of their parts.
आपने मिल के काम करने को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देनी है, क्योंकि जब आप मिल के काम करोगे ना, तो जो आप अकेले अकेले काम कर रहे हो, फॉर एग्जांपल दस लोग काम कर रहे हैं और टेन डॉलर ईच जो है वो अर्न कर रहे हैं, लेकिन जब हंड्रेड डॉलर टोटल, ठीक है, लेकिन जब आप मिल के काम कर रहे हो करेंगे तो उससे आप ज़्यादा अर्न भी करोगे और ज़्यादा सबको फ़ायदा भी होगा। Fine. Key to synergy and collaboration is valuing people's differences and seeking ways to combine strengths to reach more significant outcomes than what could one could achieve alone. ठीक है, मतलब आपने ये जो है एक तो दूसरों के जो डिफरेंसेस है ना आपके दूसरों के साथ, उनको माइंड में नहीं रखना, अपनी जो मुखालफत है वो सारी चीज़ें एक साइड पे रखनी है और मिल के काम करना है और देखना है कि किस तरह से आप ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकते हो। अब यहाँ पे मैं कुछ वेज बता देती हूँ। तो सबसे पहले make a list of people who irritate you. आपने उन लोगों की एक लिस्ट बना लेनी है जो आपको बहुत इरिटेट करते हैं, बहुत तंग करते हैं। How are their views different, मतलब अगर वो इरिटेट करते हैं तो ऑफकोर्स उनके व्यूज़ डिफरेंट ही होंगे ना, तो आपने देखना है कि कैसे उनके व्यूज़ डिफरेंट हैं। Put yourself in their shoes, खुद को उनकी जगह रख के सोचो and imagine how it feels to be them. आप इमेजिन करो ना कि उनकी जगह पे होना कैसा लगता है। Next time you disagree with one of those people, try to understand their concerns and why they disagree. The better you can understand them, the easier it will be to change their minds, not yours. Uh, or yours, sorry. Fine? मतलब आपने नेक्स्ट टाइम किसी भी पर्सन से आप डिसएग्री हो रहे हो तो आपने उनकी जगह पे फिर खुद को रख के सोचना है और ये सोचना है कि वो अगर ऐसा रिस्पॉन्स कर रहा है तो क्यों कर रहा है, ठीक है, अगर वो डिसएग्री है तो क्यों है, ठीक है। इस तरह से आप जो है अपना या दूसरों का माइंड इजीली चेंज कर सकते हो। Second point is make a list of people with whom you get along well. आपने उन लोगों की भी लिस्ट बना लेनी है जिनके साथ आप अच्छा आपका ना वो बनती है। Fine. How are their views different, उनके व्यूज़ कैसे डिफरेंट हैं। Next, write down a situation where you had excellent team work and synergy. Why, what conditions were met to reach synergy, how can you recreate those condition again. मतलब आपने फिर ऐसी कंडीशन लिखनी है जहाँ पे आपने कोई टीम वर्क किया और वो बहुत अच्छे से आपने काम किया वो सारा, ठीक है, तो आपने फिर वो कंडीशन लिखनी है कि वो कौन सी कंडीशन थी जिनकी वजह से वो अच्छा काम हुआ और आप वो कंडीशन जो है वो सिचुएशन जो है उसे दोबारा से कैसे क्रिएट कर सकती हो। The last point is sharpen the saw. इसका मतलब है sharpening the saw means continually honing our personal development through deliberate action that renew and recharge our energy. The result is happy, holistically healthy and effective individual. मतलब आपने जो है ना अपनी personal development को कंटिन्यूसली जो है शार्पन करते रहना है, कंटिन्यूसली अपने खुद में इम्प्रूवमेंट ला, लाते रहना है, ठीक है। आपने ऐसे एक्शंस जो हैं वो परफॉर्म करने हैं जिससे आपकी जो एनर्जी होगी वो रीन्यू या रिचार्ज हो जाएगी, ठीक है। इसका रिज़ल्ट क्या होगा, आप बहुत खुश रहोगे, हेल्दी आपकी हेल्दी रहोगे, ठीक है, और आप जो एक इंडिविजुअल बहुत ही इफेक्टिव होगा, ठीक है। It's easy to get caught up in our work and responsibilities and neglect the to to prioritize ourselves. Covey Posits that we must take the time to sharpen ourselves to remain effective. मतलब खुद पे हम अक्सर खुद को ना नज़रअंदाज कर देते हैं, लेकिन खुद पे भी फोकस रखना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आपने खुद पे भी फोकस करना है, हमें राइटर यही सजेस्ट करता है। Essentially we must prioritize self care. After all we aren't healthy and happy, we won't be able to help other. मतलब जब हम खुद ही ठीक नहीं होंगे, जब हम खुद ही हेल्दी नहीं होंगे, हम खुद ही खुश नहीं होंगे, तो हम दूसरों की मदद कैसे कर सकते हैं? तो पहले खुद की मदद करो, फिर किसी और की जाके करना, ठीक है। अब आप ये किस तरह से कर सकते हो, तो list renewal activities you enjoy and sort them according to the above categories. Make it goal to do one renewal activity from each category per week. आपने कुछ कैटेगरीज अपने पास बना लेनी है, अपनी वो लिस्ट बना लेनी है उन एक्टिविटीज़ की जो आपको खुश करती हैं, जिनको आप इंजॉय करते हो, और आप हर वीक कोई ना कोई एक एक्टिविटी करते रहो, ठीक है। Identify the essential areas of renewal uh, of your personality. For example, some people are extroverted and might need to focus more on social renewal, whereas other might need to prioritize physical renewal over the rest. मतलब आपने देखना है कि आप किस पर्टिकुलर एरिया में आपने इम्प्रूव करना है। मतलब जो यहाँ पे बात की गई एक्सट्रोवर्ट हैं तो उन्हें ज़्यादा फोकस करना है कि सोशल रिन्यूअल कैसे लाएँ, कुछ लोगों को ज़रूरत होती है फिजिकल रिन्यूअल कैसे लाएँ, कुछ लोगों को मेंटल रिन्यूअल की ज़रूरत होती है। तो आपने ये देख लेना है कि आपको कहाँ पे ज़रूरत है। Fine, that's it for today. आज का हमारा लेक्चर यहीं पे तक यहीं तक था। आई होप कि आपने ये सारे जो सेवन habits हैं इनको आ, समझा होगा अच्छे से और इन्जॉय किया होगा आज के लेक्चर को। So consider subscribing to my channel. Thank you.